ओम गं गणपतये नमः। Ganpati uvacha astrology से मैं professor doctor A.k.chaubey आप सभी मित्रों का अपने इस यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। मित्रों नमस्कार। मित्रों, मैं हाजिर हूं आप सबसे एक खास विषय पर चर्चा करने के लिए। देखिए, चर्चा का विषय क्या है, चर्चा का विषय मैं बताऊं उससे पहले आपसे एक निवेदन कर लूं कि जो लोग मेरी चैनल पर पहली बार आए हैं वो कृपया सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब करें, बेल बटन को प्रेस करें और नोटिफिकेशन को ऑन करके नोटिफिकेशन में ऑल सेलेक्ट कर दें। देखिए, आपके सब्सक्राइब करने से मुझे प्रोत्साहन मिलेगा और मुझे प्रोत्साहन मिलेगा तो मैं और भी वीडियो बनाऊंगा। और आप लाइक, आप ऑल नोटिफिकेशन सेलेक्ट करके बटा, बटन दबाएंगे उसको, बेल आइकन को, तो मेरे सारे वीडियो की सूचना स्वतः ही आपको पहुंच जाएगी। इसलिए मैं कह रहा हूं कि आप बिना सब्सक्राइब किए न जाएं, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, ऑल सेलेक्ट करें, बस आप पर मेरे सारे वीडियो की सूचना ऑटोमेटिक पहुंच जाएगी। और मैं भी समझूंगा आप उसको देख रहे हैं, पढ़ रहे हैं, तो मुझे भी प्रसन्नता हासिल होगी और मैं और नए नए वीडियो बनाऊंगा। तो मित्रों, खाली देख करके आप न जाएं, उसको सब्सक्राइब जरूर करें। तो मेरा आज का विषय क्या है, देखिए, मैं अब देख रहा हूं कि अब सितंबर मास अंत में आते जा रहा है और अक्टूबर में आ जाएगा। अक्टूबर का हम भविष्यफल पहले बना चुके हैं, लेकिन हम अक्टूबर में क्या एक देख रहे हैं कि अक्टूबर मास में 26 अक्टूबर को क्या है, बुध कन्या राशि से आएंगे तुला राशि में। तुला राशि में सूर्य और शुक्र हैं। तुला राशि में शुक्र हैं तो शुक्र की राशि है अपनी, शुक्र उच्च के हैं। सूर्य के लिए तुला राशि नीच, सूर्य नीच के होते हैं, तो वहाँ सूर्य का राजभंग योग बन रहा है, यानी शुक्र बना रहे हैं सूर्य का राजभंग, क्योंकि शुक्र उच्च की है अपनी राशि में और शुक्र, शुक्र उच्च के अपनी राशि में और सूर्य जो है नीच के हैं उसमें, तो सूर्य का राजभंग हो रहा है शुक्र के होने से। 26 ये आए सत्रह अठारह, अठारह अक्टूबर को आए सूर्य और शुक्र दोनों ही तुला राशि में, और 26 अक्टूबर को बुध भी आ जाएंगे। बुध वहाँ 26 अक्टूबर को रहेंगे, 26 अक्टूबर से लेकर के करीब 13 नवंबर तक वहीं रहेंगे तुला राशि में। तो बुध आकर के बुध आदित्य राजयोग बना रहे हैं। तो सप्तम यानी तुला राशि में क्या है, बुध आदित्य राजयोग बना और सूर्य का नीच भंग राजयोग बना, दो तो ये राजयोग बन गए। और देखिए, बुध का भी जो है, अगर जहाँ केंद्र में बैठे हैं किसी राशि में तो वहाँ पर बुध का अपना भी जो है, और शुक्र भी अगर बैठे हैं केंद्र में, शुक्र का अपना भी मालव्य राजयोग है, भद्र महापुरुष राजयोग है बुध का, और शुक्र का मालव्य राजयोग है, ये बनते हैं चार चार। तो तुला राशि में देखिए आने से और मल्टीपल ग्रह हो रहे हैं। 26 अक्टूबर को जब बुध आ जाएंगे तो सूर्य, शुक्र, बुध तीन और केतु वहां बैठे हैं ऑलरेडी चार, और राहु की दृष्टि पड़ रही है मेष राशि, रा, राशि मेष राशि में बैठे हैं राहु पहली राशि में, तो राहु की दृष्टि, तो यानी तुला राशि में सूर्य, बुध, शुक्र और केतु चार ग्रह और पांचवा राहु की दृष्टि, तो पांच ग्रह। और देखिए छब्बीस पच्चीस अक्टूबर को शायद, हाँ पच्चीस अक्टूबर को चंद्रमा भी आएंगे, तुला राशि में हो जाएंगे और सत्ताईस तक वहां रहेंगे, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस। तो पर्टिकुलरली छब्बीस अक्टूबर को जब बुध ने प्रवेश किया तो और चंद्रमा भी वहां बैठे हुए हैं, बुध, चंद्र, शुक्र, सूर्य, केतु और राहु की दृष्टि, तो छह छह यानी सूर्य, बुध, शुक्र, केतु चार, पांचवा चंद्रमा भी आ गए थोड़े एक दो दिन के लिए, और छठे राहु की दृष्टि, तो छह छह ग्रहों का प्रभाव पड़ रहा है तुला राशि पर। मल्टीपल ग्रह छब्बीस अक्टूबर को छह छह ग्रहों का प्रभाव पड़ रहा है। उसके बाद सत्ताईस तारीख को रात शाम को चंद्रमा निकल जाएंगे तो एक कम हो जाएगा, लेकिन फिर भी चार तो रहे, केतु, सूर्य, बुध, शुक्र और राहु की दृष्टि। तो ये मल्टीपल ग्रह है तुला राशि में बैठ करके कुछ राशियों को तो लाभ देंगे। तो मैं वो चर्चा करूंगा किन राशियों को लाभ देंगे, कौन राशियां लाभान्वित हो रही हैं, कौन राशियां ज्यादा फल पा रही हैं, कौन राशियां कम फल पा रही हैं। छब्बीस अक्टूबर से आगे तक जब तक कि ये मल्टीपल ग्रह योग बन रहा है, यानी जब तक ये तेरह नवंबर तक, जब तक बुध वहां पर हैं, सूर्य के पास बुध है, शुक्र है, केतु है, राहु की दृष्टि है और थोड़ा टाइम के लिए चंद्रमा भी है। तो इन तारीखों में छब्बीस, सत्ताईस अक्टूबर फिर आगे तेरह नवंबर तक कौन सी राशि लाभान्वित ज़्यादा हो रही है, इसी बात की मैं चर्चा करूंगा। देखिए कुछ राशियां तो बहुत ज़्यादा लाभ पाएंगी, कुछ राशियां तो जरूर लाभ पाएंगी बहुत ज़्यादा। अब देखते हैं हम, देखिए हमने हम शुरू करते हैं कहाँ से। हम जो है जो राशियां ज़्यादा लाभ पा रही हैं उनको पहले लेते हैं और देखते हैं कौन कौन सी राशियां लाभ ज़्यादा पा रही हैं, या जैसे भी हाँ पहले वो देखते हैं कौन राशियां ज़्यादा लाभ पा रही हैं। देखिए तो हम देखते हैं मकर राशि के लिए। देखिए मकर राशि के लिए क्या है, मकर राशि के लिए शनि जो है लग्न में बैठे हुए हैं। एक तो शनि लग्न में बैठ करके, केंद्र में बैठ करके शश महापुरुष राजयोग बनाया मकर राशि के लिए शनि ने। और देखिए बुध ने और सूर्य ने बुध आदित्य राजयोग बना लिया छब्बीस अक्टूबर से ही। और देखिए शुक्र का, शुक्र भी अपने उच्च के तुला राशि में बैठे हैं तो मालव्य राजयोग बनाया। और देखिए सूर्य जो है नीच राशि में आ गए, लेकिन शुक्र वहां अपने उच्च राशि में बैठे हुए हैं तो नीच भंग हो गया सूर्य का। कितने कितने मकर राशि के लिए देखिए राजयोग बन गए। मकर राशि के लिए कितने राजयोग बने भाई, देखिए शनि का सत महापुरुष राजयोग, बुध का सूर्य का बुध आदित्य, शुक्र का मालव्य और सूर्य का नीचभंग। तो इस चार चार राजयोग बन रहे हैं मकर राशि के लिए। मकर राशि शनि बैठे हैं केंद्र में, एक तो वही बहुत अच्छे हैं, लेकिन 26 अक्टूबर को ये तीन चार ग्रह और राहु की दृष्टि भी आ गई, केतु भी आ गए, राहु केतु का संयोग। तो क्या होगा भाई मकर राशि को तो। और ये बन कहाँ रहा है देखिए कौन से भाव में है, तुला राशि बन आई कहाँ है, तुला राशि दसवें भाव में है, यानी कर्म क्षेत्र में। कर्म क्षेत्र में चार पांच ग्रहों का संयोग, सूर्य, बुध, शुक्र, केतु, राहु, चंद्र। चंद्र का जो है वो अलग है, थोड़ा सा ग्रहण दोष लग गया थोड़ा सा, और केतु का भी थोड़ा असर हो सकता है सूर्य पर, चंद्र पर, लेकिन इतने ग्रह वहां बैठे हुए हैं, इतने योग राजयोग बन रहे हैं, तो लाभ तो आना ही आना है, कुछ भी कर लो, लाभ तो आना ही आना है तुला राशि से। तो मकर राशि के लिए देखिए सब दसम भाव में बैठे हुए हैं, तो नई नौकरी की संभावना है, नौकरी में तरक्की हो सकती है, तो वेतन वृद्धि हो सकती है छब्बीस अक्टूबर से लेकर के तेरह नवंबर तक। बहुत बढ़िया है भाई, छब्बीस अक्टूबर से तेरह नवंबर तक मकर राशि के लिए अति उत्तम है। और चतुर्थ भाव पर दृष्टि जा रही है सारे ग्रहों की, तो चतुर्थ भाव से भी सारे सुख सुविधाएं, भूमि, भवन, बंगला, गाड़ी सब, माता को आराम सुख सब मिल रहा है। तो मकर राशि के लिए दसम भाव में बैठ करके यह योग बना चार पांच ग्रहों का, और चौथे भाव पर दृष्टि गई तो सुख साधन सब हुए, नौकरी व्यापार में तरक्की। तो मकर राशि राशि को तो मैं नंबर वन पे रखता हूँ कि मकर राशि तो यानी उन्नति पाएगी नौकरी में और पैसे में, तनख्वाह बढ़ेगी, व्यापार में भी और सुख साधनों में भी। दसम और चतुर्थ के संयोग से बहुत ही अच्छा है। मकर राशि को मैं ए कैटेगरी में या नंबर वन में रखता हूँ। मकर राशि के बाद देखिए दूसरी राशि मैं देखता हूँ जो कुंभ राशि। कुंभ राशि के लिए ये योग बना नाइन्थ हाउस में। मकर राशि के लिए बना था टेंथ हाउस में, तो कुंभ राशि के लिए नाइन्थ हाउस में। नाइन्थ हाउस का मतलब भाग्य, भाग्य बढ़ गया। भाग्य वर्धन हुआ मतलब भाग्य बढ़ने में क्या होता है? अरे भाग्य बढ़ने का मतलब पैसा आना, नौकरी में तरक्की, व्यापार में तरक्की, रुपया ज़्यादा आना। बड़ा भाग्य बढ़ने का मतलब क्या हुआ? तो अच्छे भाग्य में नाइन्थ हाउस में बैठने से चार चार ग्रह और पांचवा राहु की भी दृष्टि जो है, और चंद्रमा भी थोड़ा टाइम के लिए रहेंगे, तो छः छः ग्रह हो गए। तो राहु कुंभ राशि के लिए भाग्य बहुत बड़ा हो रहा है, भाग्य में बहुत तरक्की हो रही है, भाग्य अच्छा हो रहा है। भाग्य अच्छा होने से लाभ भी होगा, पैसा भी आएगा और बहुत अच्छा रहेगा भाई। और देखिए बृहस्पति, मैंने बृहस्पति को बताया नहीं, बृहस्पति कहाँ है इसके? बृहस्पति जो है बैठे हुए हैं कुंभ राशि के लिए। बृहस्पति कहाँ है? धन भाव में। तो धन भाव के बृहस्पति बहुत धन की बारिश करेंगे। सेकंड हाउस में बृहस्पति आ गए भाई, धन की बारिश तो होगी होगी। तो कुंभ राशि को भी मैं बहुत सफलता मिल रही है, पैसे से, धन से, नौक और भाग्य बढ़ने से। तो मकर राशि के साथ साथ कुंभ राशि को भी मैं नंबर एक कैटेगरी में रखता हूँ, नंबर एक। और देखिए इन राशियों के लिए आप देखिए, ये तो तेरह नवंबर की बात हो रही है, छब्बीस अक्टूबर। और देखिए शनि जो है ऑलरेडी पच्चीस अक्टूबर को बकरी से मार्गी हो जाएंगे, तो शनि भी तीव्र गति से चलेंगे तो शनि का असर भी पड़ेगा। तो मकर राशि के लिए मकर में जैसे शनि बैठे थे लग्न में, वो मार्गी हो गए, मार्गी हो चुके हैं पच्चीस तारीख को, वो भी देख लीजिए। तो कुंभ राशि के लिए जैसे बताया मैंने, बृहस्पति आगे धन भाव में तो धन देंगे खूब, और भाग्य भाव में ये सब पड़ रहा है। तो मकर राशि भी कुंभ राशि दोनों ही बहुत अच्छा लाभ पा रही हैं। और तीसरी राशि जो है वो है देखो कन्या राशि। कन्या राशि क्यों? क्यों कन्या राशि आई लग्न में छठी राशि, तो सप्तम राशि तुला राशि कहाँ आ गई? धन भाव में भाई। तो इसलिए कन्या राशि को भी मानना हूँ मैं। कन्या राशि के लिए धन भाव में ये योग बना। धन भाव में चार चार पांच पांच ग्रह, सूर्य बुध शुक्र चंद्रमा की भी थोड़ा टाइम के लिए आना, दो दिन के लिए, और केतु भी और राहु की दृष्टि धन भाव पे। तो इतने सारे चार पांच ग्रहों की युति कन्या राशि के लिए धन भाव पे है। तो भाई धन धन तो थोड़ा सा कहीं ना कहीं से आएगा ही आएगा, धन का लाभ तो होना ही है। कन्या राशि भी 26 अक्टूबर से लेकर के 13 नवंबर तक धन पाने का योग बन रहा है, अच्छा लाभ है, बहुत बढ़िया। धन खाली थोड़ा सा नहीं, बहुत ज्यादा धन पाने का लाभ हो रहा है। तो मकर राशि, कुंभ राशि और कन्या राशि, तीन राशियां ऐसी हैं भाई जिनको मैं नंबर वन कैटेगरी में रखता हूं, जिनको के अच्छे भाव में, दसवें भाव में, नवें भाव में और दूसरे भाव में बैठकर योग बन रहा है ये, यानी तो बहुत अच्छा रहा। अब और राशि आगे इसके बाद देखता हूँ मैं, इसके बाद मैं चर्चा करता हूँ। देखिए जो राशि ज़्यादा अच्छी लग रही है, मतलब कर्क राशि का देखिए तो कर्क राशि में क्या है भाई, कर्क राशि के चौथे भाव में ये सारे ग्रह बैठे हैं। चौथा भाव सुख भाव, सुख भाव का मतलब यानी मकर राशि के बिल्कुल बिल्कुल विपरीत है। सुख भाव में बैठेंगे, भूमि भवन बंगला गाड़ी मिलेगी, माता का सहयोग मिलेगा। अगर भूमि भवन का क्रय विक्रय का काम करते हैं उसमें लाभ ही लाभ मिलेगा। और चौथे भाव से ये योग जो बन रहा है मल्टीपल ग्रह का, दसम भाव पर दृष्टि जाएगी, यानी कर्म स्थान में। तो ये दृष्टियाँ कर्म स्थान में मतलब राहु बैठे हुए हैं, राहु तो राजनीति में तरक्की होगी और नौकरी में तरक्की होगी, व्यापार में तरक्की होगी, लाभ मिलेगा, प्रमोशन होगा, पैसा मिलेगा। तो भाई कर्क राशि वालों भी कोई कम नहीं है। कर्क राशि वाले भी इन तीन राशियों को मैंने जो बताया उनसे थोड़ा नीचे कर सकते हो, उन्नीस बीस कर सकते हो तो, लेकिन कर्क राशि को भी चौथे में बैठ करके हो रहा है ये और दसवें में दृष्टि जा रही है। तो कर्क राशि भी जैसे तरह से मकर राशि की भांति समझ लो उसको भी, मकर राशि के दसवें भाव में मतलब कर्म स्थान में बैठती इतनी राशियां और कर्क राशि के चतुर्थ भाव में बैठेंगी तो उस पर देखेंगे कर्म स्थान को, तो ये भी कोई कम नहीं है भाई। तो इसको भी मैं मकर कुंभ कन्या के साथ कर्क को भी डाल देता हूँ, चार राशियां हो गई। अब देखिए और राशि आगे वाली, अब जो अच्छी राशि है उसको मैं देता हूँ धनु राशि। धनु राशि के लिए क्या हो रहा है, धनु राशि के लिए सप्तम यानी जो राशि है तुला राशि कहाँ है, ग्यारहवें भाव में। ग्यारहवां भाव लाभ का भाव, तो लाभ के भाव में मल्टीपल ग्रह, छह छह ग्रहों का असर लाभ ही देगा यार, लाभ ही लाभ मिलेगा, पैसे ही पैसा आएगा, भाई बहनों का बड़े सब सहयोग मिलेगा, परिवार का सहयोग मिलेगा, धन की खूब आमदनी होगी, विभिन्न स्रोतों से लाभ मिलने वाला भी बहुत बढ़िया लाभ मिलेगा। तो धनु राशि वालों ग्यारहवें भाव में बैठ करके और दृष्टि गई पंचम भाव में, तो पंचम भाव क्या है, संतान का भाव। संतान का भाव का मतलब क्या है, संतान से लाभ, संतान को लाभ, संतान से सुख, प्रेम प्रसंग में लाभ, और अचानक धन की बारिश होगी, अचानक धन की प्राप्ति होगी, बहुत बढ़िया है। तो देखिए इनको धनु राशि को भी मैं थोड़ा सा उन्नीस कर दो उन राशियों से, लेकिन अच्छा ही है उनका भी। और धनु राशि के बाद देखता हूँ मैं तुला राशि। तो तुला राशि के लिए क्या है भाई, तुला राशि के लिए मतलब सप्तम तुला राशि लग्न में ही आ गई, तो लग्न में ही बैठ कर चार पांच राशियां, बल्कि छठी राशि भी थोड़ा चंद्रमा रहेगा दो दिन के लिए, तो ये सब राशियाँ सप्तम को भी देख रही हैं और लगन में बैठे हुए हैं। तो लगन बलवान, जातक सुंदर शरीर, हिष्ट पुष्ट शरीर, निरोगी काया, आकर्षक शरीर और परिवार को अच्छा लाभ। परिवार को अच्छा लाभ मतलब पति पत्नी से अच्छा सहयोग, पार्टनर से अच्छा सहयोग। तो इस तुला राशि को भी मैं नहीं, थोड़ा उन्नीस कर दिया, मतलब धन तो फायदा तो होगा, लेकिन उन राशियों से जरा नीचे, यानी मकर कुंभ कन्या और उससे थोड़ा कर्क से नीचे। मकर कुंभ मकर कुंभ कन्या कर्क, चार को तो मैंने रखा नंबर वन, यानी अरबपति कहना तो। और अब जो दूसरी राशि आई यानी धनु और तुला, इनको मैंने रखा कहाँ, थोड़ा सा नीचे नंबर दो पर। नंबर दो पर मतलब कर दिया इनको, क्योंकि इनको थोड़ा सा ज़्यादा धन का लाभ नहीं दिख रहा मुझे को। लेकिन फिर भी इसके बाद अब देखिए मेष राशि का क्या हाल है। मेष राशि को भी सप्तम में तुला तुला राशि सातवें में परिवार भाव में है, तो परिवार भाव में सब पति पत्नी के बीच में अच्छा संबंध, पार्टनर से अच्छा संबंध, लाभ ही लाभ है और लगन पर दृष्टि जा रही है। तो जैसा कि तुला राशि के लिए हुआ था, एक में बैठे लगन में सात में दृष्टि जा रही थी, उसका उल्टा इनको हो रहा है मेष राशि को कि सप्तम में बैठे हैं लगन में दृष्टि जा रही है। तो मैं मेष राशि को भी फिर इसके साथ ही रखता हूँ, कहाँ, तुला राशि के साथ। जो तुला को लाभ मिल रहा है वो मेष को भी मिल रहा है, तो ये भी अच्छा रहा। और देखिए और अगली राशि जो है मिथुन राशि के लिए देखिए क्या है। मिथुन राशि के लिए पांचवें भाव में बैठेंगे। पांचवा भाव मतलब संतान का भाव में बैठेंगे, संतान का सुख मिलेगा, संतान को संतान से सुख मिलेगा और अचानक धन का लाभ मिलेगा। और पांचवें में बैठ के ग्यारहवें में दृष्टि जा रही है, या लाभ भाव में दृष्टि गई तो लाभ तो मिलना ही है, विभिन्न स्रोतों से लाभ मिलेगा, पैसे ही पैसा आएगा। तो देखिए ये ये टाइम जो है चार पाँच छः ग्रहों का योग पड़ रहा है, मल्टीपल ग्रहों का योग छब्बीस अक्टूबर से तेरह नवंबर तक। चंद्रमा को छोड़ दिए, चंद्रमा दो दिन के लिए रहेंगे, बाकी तो फिर और राहु केतु और सूर्य बुध शुक्र तो रहेंगे रहेंगे। भाई सूर्य का नीच भंग राजयोग हो रहा है तो नीच भंग तो फायदे देगा, शुक्र भी उच्च के हैं और बुध आदित्य राजयोग है, तो भाई ये बहुत बढ़िया रहा। क्या बढ़िया रहा? मिथुन राशि के लिए भी पाँच में से ग्यारहवें से। तो भाई अब ये ना सारे तो राजयोग बन रहे हैं, बुध आदित्य राजयोग मिला, नीच भंग मिला, भद्र मिला, जहाँ जहाँ केंद्र में है। देखिए मकर राशि के लिए केंद्र में बैठा थे दसवें भाव में, तो केंद्र के भद्र महापुरुष तो बुध आदित्य और जो मालव्य सब राजयोग बन रहे थे जहाँ जहाँ केंद्र में है दसवें में मतलब। और देखिए जो के पहला भाव में लगन में जहाँ बैठे तुला राशि के लिए, वहाँ भी जो है केंद्र के सभी शनि का फोर्थ में आ गए तो शश महापुरुष राजयोग बन गया केंद्र में, और बाकी सारे राजयोग जो केंद्र में, बुध का भी और शुक्र का भी। और ऐसे ही जो है मेष राशि के लिए सप्तम में वो भी केंद्र में बना, तो वहाँ भी जो है केंद्र के सारे राजयोग मिले। बुध का, बुध का भद्र महापुरुष राजयोग, मालव्य राजयोग, नीचभंग राजयोग, बुध आदित्य राजयोग, वो सारे राजयोग मिल गए। मेष को भी, मेष को भी, तुला को भी, कर्क को भी, मकर को भी, जहाँ केंद्र में बैठ रहे हैं। और देखिए तो इस तरह से मैंने देखा कि भाई बड़ा सबको बड़ा फायदा हो रहा है, सारे राशियों को फायदा हो रहा है। अब कौन सी राशि और रहेगी बाकी? देखिए धनु राशि के लिए, देखिए धनु राशि के लिए बृहस्पति जो है, बृहस्पति कहाँ बैठे हैं? बृहस्पति चतुर्थ भाव में आ गए धनु राशि के लिए। तो धनु राशि के लिए ग्यारहवें भाव में चार और पांचों ग्रह बैठे, पंचमे में बृहस्पति गई और बृहस्पति बैठ गए कहाँ करके? चतुर्थ भाव में। चतुर्थ भाव मीन्स केंद्र में। तो बृहस्पति ने वहाँ हंस महापुरुष राजयोग बना दिया धनु राशि के लिए। तो धनु राशि की भी बहुत बढ़िया फायदा हो रहा है। अब देखिए और कौन सी राशि है, ये सब मैंने देखिए चार चार आठ राशियों की बात कर ली मैंने। दो राशियां बचती हैं, जो एक तो वृश्चिक राशि जिसके लिए बारहवें भाव में बैठे हैं ग्रह, तो मैं उसको अच्छा नहीं मानता हूँ। वृश्चिक का ये टाइम जो है अभी 26 अक्टूबर से 13 नवंबर तक का आर्थिक के उससे ज़्यादा लाभ नहीं मिल रहा है। तो वृश्चिक राशि को मैं बारहवें भाव में बैठकर खर्चा ज़्यादा होगा, लाभ कम होगा। विदेश से लाभ हो जाए वो अलग है थोड़ा सा, लेकिन वृश्चिक राशि को मैं इन आठ राशियों की कैटेगरी में नहीं डालता हूँ। और मीन राशि के लिए देखिए, मीन राशि के लिए बनना है ये आठवें भाव में, आठवें भाव भी खराब भाव होता है, उसमें भी ये चार और राशियाँ वहाँ बैठ रही हैं। तो मीन राशि, इन दो राशियों के लिए वृश्चिक और मीन के लिए तो बहुत ही गड़बड़ है, मतलब ये अच्छा नहीं है। और तो फिर जो अच्छा बना उन राशियों का मैं बता रहा हूँ कि जो 26 अक्टूबर से और 13 नवंबर तक जो योग बन रहा है, कौन राशियों के लिए ज़्यादा अच्छा है, कौन राशियों को ज़्यादा फायदा मिल रहा है। तो उसमें मैंने बता दिया आपको भाई कि दो राशियां तो उनको मैंने कट्टम कट्टम मतलब क्रॉस कर दिया है, वृश्चिक को और मीन को। तो वृश्चिक और मीन को तो मैंने निकाल दिया। और बाकी देखिए मकर कुंभ कन्या, मकर कुंभ कन्या और कर्क, मकर कुंभ कन्या और कर्क नंबर वन पे हैं भाई ये तो। और धनु तुला, धनु तुला मेष और मिथुन, धनु तुला मेष और मिथुन, ये नंबर दो पे कर दो।
और देखिए दो राशियां और बचती हैं शायद, नहीं हाँ दो राशियां और बचती हैं, कौन सी? वृषभ और सिंह और बचती हैं। तो वृषभ और सिंह की हमने चर्चा नहीं की है, तो वृषभ को भी हम चर्चा कर लेते हैं। देखिए वृषभ राशि के लिए क्या हो रहा है, वृषभ राशि के लिए और सिंह राशि के लिए क्या हो रहा है। तो, तो वृषभ राशि का और सिंह राशि का दोनों का ही है, ज़्यादा अच्छा नहीं है कि कोई मतलब अच्छे ग्रहों में अच्छे उसमें लाभ नहीं मिल रहा। वृषभ का भी जो दूसरे राशि है वहाँ पर, और वृषभ राशि के लिए देखिए दो में ये सप्तम भाव जो है छठे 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 में आया। वृषभ राशि के लिए छठे में आया। छठे भाव में तो भाई वो भी खराब भाव है, तो छठे में भी अच्छा नहीं आया। तो वृषभ राशि के लिए छठा मतलब क्या है, बीमारी वाला भाव, रोग ऋण वाला। तो वृषभ राशि के लिए ये मल्टीपल ग्रह बन रहा है छठे भाव में और बारहवें में दृष्टि जा रही है, तो ये भी क्रॉस, कोई लाभ नहीं है। और सिंह राशि के लिए भी, सिंह राशि के लिए बनेगा तीसरे भाव में, पांच सिंह राशि पंचम राशि के लग्न में आ गई तो सप्तम राशि तीसरे भाव में, तो ये मल्टीपल ग्रह योग बन रहा है तीसरे भाव में, तो तीसरा भाव भी जो मैं अच्छा नहीं मानता हूँ। तो चार राशियों के लिए सिंह, वृषभ, वृश्चिक और मीन, ये चार राशियों के लिए तो नंबर तीन कर दो। अगर कोई लाभ होता भी है इनको थोड़ा बहुत तो वो थर्ड कैटेगरी का होगा नंबर तीन। और चार राशियों को नंबर एक, मकर, कुंभ, कन्या और कर्क, और चार राशियों को नंबर दो, धनु, तुला, मेष और मिथुन। तो मेरे हिसाब से भाई ये 26 अक्टूबर से सूर्य, बुध, शुक्र, केतु, राहु और चंद्र, इन सब का कुछ कुछ टाइम के लिए दृष्टियाँ आपस में बैठना, इतने ग्रहों का एक साथ ही तुला राशि में योग, और बृहस्पति की भी अच्छा होना, और शनि का भी आ, मार्गी हो जाना, ये सब चीज़ों से जैसे मैंने बताया चार राशियों को तो मैंने बिल्कुल निकृष्ट कर दिया नंबर तीन पे, और चार राशियों का नंबर वन पे दे रहा हूँ। मकर, कुंभ, कन्या, कर्क, चार राशि वाले मेरे चैनल को लाइक करो, सब्सक्राइब करो और आराम करो। और चार राशियां जो और हैं धनु, तुला, मेष, मिथुन, उनको थोड़ा सा उन्नीस कर दो, यानी अगर वो अरबपति नंबर वन थी तो ये अरबपति नंबर टू, या वो करोड़पति नंबर वन थी तो करोड़पति नंबर टू, मतलब बहुत लाभ हो रहा है इनको। चार राशियों को थोड़ा ऊंचा और चार को थोड़ा नीचा, तो ये आठ राशियां, तो ये मल्टीपल ग्रह योग बनने से 26 अक्टूबर से लेकर के 13 नवंबर तक बहुत धन के लाभ पा रही हैं, बहुत सुख पा रही हैं, बहुत अच्छा हो रहा है भाई। तो मेरे हिसाब से तो ये योग जो है, बुद्ध आदित्य राजयोग, भद्र महापुरुष राजयोग, हंस महापुरुष राजयोग और शत महापुरुष राजयोग और नीचे भंग सूर्य का, इन सबसे बड़ी कृपा मिल रही है इन राशियों को। तो मित्रों, मैं यहाँ विराम लूँगा, लेकिन आपसे निवेदन है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, प्लीज़। नमस्कार।